गीता अध्याय पंद्रह के श्लोक सोलह सत्रह में तीन प्रभु बताए हैं। ये तीन प्रभु कौन हैं? किस प्रभु की शरण में जाने के पश्चात जन्म और मरण समाप्त हो सकता है? तीन प्रभुओं में सबसे उत्तम परमात्मा कौन है? कैसा है? उसका क्या नाम है? इन सभी गूढ़ रहस्यों को जानने के लिए अवश्य सुनिए Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj के अमृत वचन।
अपने आत्माओं चारों युग में मेरे संत पुकारे, कोक कहा हम हेल रे, हीरे माणक मोती बरसे, ये जग चुगता ढेल रे। सतयुग में सत सुकृत कह टेरा, त्रेता नाम मुनिंदर मेरा, द्वापर में करुणा में कहाया, कलयुग नाम कबीर धराया। तो परमात्मा ने चारों युगों में ये वाणी बोली है जो भगवान लीला किया करता है, वेदों में भी प्रमाण है। तो श्री कृष्ण जी ने कहा कि परमात्मा आपकी वाणी है, संत मिलन को चालियो तज माया अभिमान, और जो जो कदम आगे रखे ओ हे यज्ञ समान। आपकी वाणी है दाता कि संत को मिलने के लिए जब चलो तो अपने अभिमान को घर रखा हुए, कोई पोस्ट का अभिमान, किसी को अब कोई धन का अभिमान, जाति का अभिमान, ये यहाँ नहीं चलेगा। अगर आप संत के दरबार में आ रहे हो, ऐसे जाना चाहिए जैसे चाहे प्रधानमंत्री का भी पुत्र विद्यार्थी है, और जब वो विद्यालय में जाता है वो एक विद्यार्थी की तरह ही बैठता है, ऐसे ही सब बच्चों के साथ मिलकर रहता है, और अध्यापक आते हैं, खड़ा होता है, उनको प्रणाम करता है। अध्यापक उनको खुरकाते धुरकाते भी हैं जो ठीक से पढ़ाई नहीं करता। तो और जैसे दूसरा उदाहरण देते हैं कि जैसे कोई भयंकर बीमार हो और उसका रोग असाध्य रोग और गुप्त रोग हो, आसपास के डॉक्टर उसको इलाज से मना कर दे और कहें जाइए ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट में अपना टेस्ट कराइए और इलाज कराइए। तो कितना बड़ा अधिकारी हो और कितना धनवान हो और कितना ही पोस्ट और जाति का भी उसके अंदर वो बना हुआ हो अफलातून, उससे में उसकी हवा निकल जाती है। जहाँ डॉक्टर कहता है यहाँ खड़ा होइए, वहीं खड़ा हो जाता है। कहता है लेट जाइए, लेट जाता है। कपड़े निकाल दिए, तुरंत निकाल देता है। ये टेस्ट करा के लाइए, वो तुरंत जाके खड़ा हो जाता है।
उस समय उसको अपनी जान दिखाई देती है, वो पद नहीं। तो पुण्यात्माओं, जब आप सत्संग के अंदर आओ सतलोक आश्रम बरवाला में, ऐसे आना चाहिए जैसे एक बालक आया करते हैं, एक रोगी आता है। यहाँ पद और पोस्ट और धन का जो है किसी प्रकार का भी अहम आपका विद्वान नहीं होना चाहिए। सेवादार कहते हैं यहाँ उठ भाई, यहाँ बैठ जा, अच्छा भाई यहाँ बैठ जाऊंगा। अब ये सब आपके हित के लिए करते हैं। कभी कहते हैं यहाँ नहीं भाई वहाँ बैठ जा, अच्छा भाई वहाँ बैठ जाऊंगा। आप यहाँ खा लो बैठ कर, अच्छा भाई यहाँ खा लेता हूँ। तो ऐसे विमान होना चाहिए। एक गुर्रा हुआ क्यों, अब यहाँ से उठा अब यहाँ बैठा रहा है, क्या तुक हुआ? तो इस तरह की बातें भक्त नहीं करा करते। ठीक है, नए नए आते हैं, कोई बोल भी देता तो उसके लिए हिदायत दी जाती है। कहते हैं संत मिलन को चालियो तज माया अभिमान, और जो जो कदम आगे रखे वो है यज्ञ समान। कोई भी जहां से आप चल कर आए हो और वहां से यहाँ तक जितने भी आपके कदम बनते हैं, चाहे आप गाड़ी में आए हो और चाहे मोटर में आए हो, चाहे बस में आए हो या अपने व्हीकल में आए हो, वहां से यहाँ तक जितने भी कदम आपके बनते हैं, ये काउंटिंग भगवान के दरबार में। कहते उतना ही आपको यज्ञों का पुण्य मिल रहा है। एक यज्ञ के करने में कितना कितना लगता है पैसा भी, कितना समय लगता है। तो इस प्रकार आपको यहाँ बुलाकर धनी बनाया जाता है। तब श्री कृष्ण जी ने कहा कि हे भगवान, आप तो अंतर्यामी हो महात्मा जी, और आप देख सकते हो पांचों पांडव आज क्या हालत है इनकी, कैसी बेइज्जती हो रही है। करोड़ों आदमी जी में इनका ज्यों के त्यों खड़े हैं, इनके सिर पर पहाड़ ज्यों का करोड़ों रुपये लग गए हैं और पैसे लग गए हैं, और आप आज इनके अंदर झांक के देखो ये कैसे विनम्र होए खड़े हैं, भीगी बिल्ली। और ऐसे करो भगवान, हमारी जितनी भी यज्ञ यहाँ से उस वहां से चलकर आपके तक आने में बनी है कदमों की, आप सौ रख लो और बाकी हमारी झोली में डाल दो, हमारा उद्धार हो। कहते साधु भूखा भाव का, धन का भूखा ना, और जय कोई धन का भूखा हो संत नहीं, वो साधु भी ना। तो परमात्मा तो उनकी आस्था देखना चाहते थे। तब परमात्मा ने कहा कि भीमसेन अखां जी, जब तो कति न्यू सीधा खड़ा न्यू होकर के हाथ जोड़ के कि मेरी ये सुमरणी उतार माला थी, माला जो मन क्या वाली आपा मंत्र करते हैं, खुट्टी का टांग रखी थी। अब पहलवान उठा और लग गया माला उतारन, उतरी नहीं, पसीना आ गया, नु खूब हंगा ले रहा।
<laughs> परमात्मा बोले रे पहलवान तो डींग मारे था कि एक के मारू था चार मरे थे, अरे ये माला ना उतरती तेरे पे। अपने आत्मा परमात्मा ये दिखाना चाहो थे इनका दिल डट जा, कोई है वस्तु, कोई है संत, वहीं उनका जो दिल भी डट गया, वह ताकत न्यारी है। परमात्मा ने हटका कि आजा खड़ा हो जाए इधर, और ऐसे हाथ किया था, अपने आप माला उतर कर मालिक के हाथ में आ गई बैठे बैठे के। और फिर परमात्मा बोले भाई मर्द गर्द में मिल गए वो रावण से रणधीर, कंस के सी चाणोर से वो हिरण्यकशिपु बलबीर। तेरी क्या बुनियाद है तू जीव जन्म धर लेत, गरीब दास हरि नाम बिना तुमरा खाली रह जा खेत। कहते इस ताकत की यहाँ नहीं चलती, यहाँ तो राम नाम का धन होना चाहिए, ये शक्ति का संग्रह होनी चाहिए तो आपका आगे भविष्य सुधरेगा। तो परमात्मा ने कहा कि चलो, परमात्मा बैठाए रथ में, श्री कृष्ण रथवान बने और पांचों पांडव और छठे परमात्मा बैठा कर लाए। अब वाल्मीकि जाति के व्यक्ति कैसे रहते थे आदिवासी की तरह, कपड़े मैले कुचेले से, दाढ़ी बड़ी हुई, सिर की छोटे छोटे बाल पड़े और जूते टूटे हुए, धूल लगी हुई पैरों में, धोती सी बांध रखी, लपेट रखी। और यज्ञ के अंदर बैठे वो मंडलेश्वर ऋषि, नो मोटे मोटे पेटाले और गल में जनेऊर तिलक लगा रहा खेर, नो आसन न्यारे न्यारे ला रहा खेर, जच के बैठे सारे 33 करोड़ देवता, 88,000 ऋषि, 12 करोड़ ब्राह्मण, चार चार तिलक लगा के। और उस सभा के अंदर जब कबीर साहब प्रवेश हुए और वो क्या कह रहे हैं आपस में कि इनके पाप ही इतने हैं, अब शंख कैसे बजे, इन घोर पाप कर रखे। अरे जब इन पाप कर रखे हैं उसके समाधान के लिए तो संत साधु बुलाए जाते हैं। तुम्हारा टिंडे लेना आए थे जब तुम्हारे पास कुछ है ही नहीं था। और उल्टे उसको कहते हैं जब परमात्मा प्रवेश हुए सुदर्शन रूप में और मुंह पर परने करके न्यू ये ले आई यूं करेगा इनका यज्ञ पूर्ण, यूं करें एक दूसरे ने। श्री कृष्ण जी ने कहा द्रौपदी बढ़िया भोजन बना दे, ये महापुरुष खाना खाओगा और प्रसन्न हो गया ना खाना खा, खाने से तो, तो तुम्हारा शंख बजेगा। अब द्रौपदी ने तो नौकरों का भी सहयोग नहीं लिया, अपने हाथ से रोटी बनाई, क्योंकि फंस रहे हो तो कति बुरा हाल हो रहा, इतना धन ला लिया और बात न्यो की न्यो। अपने हाथों खाना बनाया, कचौड़ी पकौड़ी दही बड़े जलेबी हलवा पूरी खीर सारा कुछ बना के न्यारी न्यारी कटोरिया में थाली में सजा के और रख दी। परमात्मा सुदर्शन जी, ये सुदर्शन रूप में बैठे थे, थे तो मालिक ही।
अब द्रौपदी ने न्यू सोचा था कि ऐसा बढ़िया भोजन बना दिया, यो घास फूस खाने वाला व्यक्ति जंगल में रहता है, आज खा के भोजन ने न्यारे न्यारे पकवान उंगली चाटता रह जाएगा, सौ जगह गुण गाओगा मेरे। अब भोजन खिला द्रौपदी ने। और प्रत्येक बहन का ये एक कुदरती स्वभाव होता है, कोई अतिथि आ जाता है उसके लिए विशेष भोजन बनाने में विशेष ध्यान रखती है कि कहीं ये बाहर जा करके और मेरी बदनामी ना कर दे कि उसमें नमक ठीक नहीं था, मिर्च गड़ी थी या अच्छा नहीं लगा भोजन, इसलिए वो हर संभव कोशिश करती है कि खाने वाला मेरी प्रशंसा करे। द्रौपदी ने इसी उद्देश्य से भोजन रखा और परमात्मा ने, वो तो लीला करते हैं, उन्होंने क्या किया कि ये मन आज तक न्यारे न्यारे स्वाद कर लेगा और कल हमने तो फिर घास फूस खाना, ये तो फिर बिगड़ गया। उसने उन्होंने क्या किया, अब सुदर्शन जो था वो पांच ग्रास खाता था, उसने अपना नियम बना रखा था कि एक जब भी खाना खाऊंगा, जैसे एक फिर दो तीन चार पांच ग्रास खा के बंद कर देता था। इतना अब अल्पाहार था उसका, संयम रखता था। तो परमात्मा ने ये भी दिखाना था कि मैं सुदर्शन ही हूँ। सुदर्शन का रोल कर रहे थे, रोल भी वही होता है अच्छा, वो जो कोई किसी का रोल करता है सही करे वही तो अच्छा लगता है। तो परमात्मा ने वो सारी कटोरियों में से थोड़ा थोड़ा भोजन ठा ठा के, खीर भी, हलवा भी, पूरी भी तोड़ दी छोटी सी, और कचौड़ी भी, पकौड़ी भी, दही भी उसका वहां मिला ली और लगे न्यू करने। अब द्रौपदी देखे बेटी बेटी अक मैं न तो एक घंटे तक तुम्हें मांग फुड़वाई, और यू का के शंख बजाओगा, यो सुदर का सुदर ही रहा, इसने खाना भी ना आता। यो मन बड़ा बदमाश है, एक मिनट में पता नहीं के सोच जा और कर्म बिगड़वा दिए। परमात्मा जानेंगे क्योंकि वो अंतर्यामी थे। अगर द्रौपदी तक घनी नो सोच रही है कि यो हमारा जैसा आहार और भोजन इनको कितना ना मिलता। अब परमात्मा ने एक बार खाया, शंख बोला, वहां रखा रखा, दूसरी बार खाया, फिर बोला, पांच बार में जितना थाली में डाला था खा लिया, और पांच ही बार वो शंख बज के बंद हो गया। युधिष्ठिर बड़ा खुश हुआ कि हे भगवान, बड़ी दया हुई आपकी, ऐसा महापुरुष आ गया और हमारा काम बन गया। तो श्री कृष्ण जी ने कहा, काम को नहीं बना अभी, यो शंख तो कंटिन्यू बजना चाहिए था, बहुत देर तक बजेगा, ये तो 5 बार बजा है, इससे बात नहीं बनी। तो युधिष्ठिर ने कहा कि अब किसको बुलाओगे भगवान, हकीम और कोई बुलाना बाकी नहीं रह रहा। इस आपने के वाल्मीकि दिखाई दे है यो हरिजन सा, इसके एक बाल के बराबर ये 3 लोक नहीं है, इतना सिद्धि शक्ति युक्त है ये सुदर्शन। अब श्री कृष्ण जी भी बेसिक तो हम अंतर्यामी मानना थे, इतने अंतर्यामी नहीं थे, पर जो आभास जरूर था कि ताकत है इनके अंदर। तब श्री कृष्ण जी ने कहा कि अपने घर में कमी है कोई, वो देखांगे। द्रौपदी बुलाई और द्रौपदी से कहा कि बहन, आप जी ने जब ये खाना खा रहे थे महात्मा, आपके मन में कोई दोष तो नहीं आया? सच्ची बताना अब, नहीं तो बात बिगड़ जाएगी। तो द्रौपदी ने सारी सच्ची बता दी कि महाराज मैंने 1 घंटे तक तक भोजन तैयार किया, न्यारे न्यारे आइटम बनाए, और मैंने ऐसे ऐसे सोचा था कि उंगली चाटता रह जाएगा महात्मा और बड़े गुण गाओगा मेरे। इन्होंने जब सारा इकट्ठा कर लिया तो मेरे मन में न्यू दोष आ गया कि यू शड़ियल सा आदमी है, नहाना न धोना इसने, और ये इसने खाना भी ना आता है, किसके शंख बजाओगा। कृष्ण बोला द्रौपदी तने तो भट्ठा बैठा लिया, तन्ने मोल ले लिया कि साधु को अपने घर बुला के तेरे पे एहसान किया इसने आ करके तेरे घर का टूक खा लिया, तेरा तू उद्धार करने के लिए आया था अपना, अब बोली कैसे? ये मन में सोच भी तेरे लिए पाप की भागी बन गई, एक और पाप लाग गया तुझे। अब वह कांप गई सारी कि साधु संतों के बारे में ऐसे नहीं बोला, सोचना भी ना चाहिए, कैसे खाओ, आपका फर्ज था रख दिया, कैसे खाओ ये। तो कहने लगी जी क्या करूं कि चरण धो के पी इस धूल समेत, जब तेरा कल्याण होगा। अब द्रौपदी ने कहते मरता क्या नहीं करता, लाई परात उठा के एक लोटे में जल भर के भगवान बैठे सुदर्शन रूप में उनके चरण धोए और वापस लोटे में गा ले गए, गिलास में आधा पी लिया ना। तो श्री कृष्ण कहने लगे बहन मुझे भी दे दिया आधा, इसे महापुरुष का चरणामृत ओए होए कुछ युगा पर्यंत प्राप्त होता है। आधा श्री कृष्ण जी ने पिया। उस समय वो शंख वहीं से बजना शुरू हुआ था और इतना जोर का बजता बजता पूरे पृथ्वी के ऊपर स्वर्ग लोक तक आवाज सुनाई दी प्यारी प्यारी, और पूरी पृथ्वी पर जितने भी वृक्ष थे सब हरे भरे हो गए, फल फूलों वाले फूलों से लथपथ हो गए, फलों वाले फलों से लथपथ हो गए। तब उनका 3 ताप कट्या उस परम पिता की शक्ति से। बोलो सतगुरुदेव।
तुम कौन राम का जपते जापम, तात कटे ना तीनों तापम। समर्थ का सरना गहो रंग होरी हो, कभू न हो एकाज राम रंग होरी हो। तो पुण्यात्माओं, सौभाग्य आपका, आपको ये सुख तो यहाँ फ्री में मिलेंगे, क्योंकि हम वो पांचों यज्ञ कर रहे हैं जो युधिष्ठिर पांडवा ने एक का यज्ञ करी थी। आज आप देख रहे हो पांच दिन का समागम चल रहा है और कई हजारों की संख्या में पुण्यात्मा परमात्मा की प्यारी आत्मा आई हुई। ये सभी भक्त हैं, सभी परमात्मा का सुबह उठते हैं, शाम दिन रात चर्चा करते हैं, घर पे जाते हैं, वहाँ भी इतना कोर्स दे रखा है आपको भक्ति का, जैसे बालकों को सिलेबस न्यारा, होम टास्क अलग से, तो इतना कोर्स दे दिया, इस बिना आपका उद्धार नहीं हो सकता। कभी आरती कर रहे हो, कभी नित्यनेम कर रहे हो, कभी रमैणी कर रहे हो, कभी प्रथम मंत्र, कभी सेकंड मंत्र, फिर वाणी पढ़ रहे हो, कहीं सेवा कर रहे हो, दान कर रहे हो। तो ये जितने भी साधु संत यहाँ आ रहे हैं और यहाँ आपका दिया हुआ जो साधला जो धन है वो आपको बहुत लाभ दे रहा है, करोड़ गुना आपको फल यहाँ देगा और मोक्ष प्राप्ति होगी। ये एकमात्र स्थान इस पृथ्वी पर यदि कोई शास्त्र अनुकूल साधना और मोक्ष मार्ग है तो सतलोक आश्रम बरवाला जिला हिसार हरियाणा में जो आपको प्राप्त हुआ, आपका सौभाग्य है और भक्ति करते रहो। बोलो सतगुरुदेव। परम पिता परमात्मा पूर्ण ब्रह्म सारी सृष्टि के रचनहार कुल मालिक कबीर देव कबीर साहेब अल्लाह अकबर, उस ग्रेट गॉड कबीर परमेश्वर जी की असीम रजा से आप सभी पुण्यात्माएं परमात्मा की महिमा का ये सत्संग सुनने के लिए उपस्थित हुए। आप इतनी दूर से आए हो, अपने उद्देश्य को याद रखो, यहाँ आए किस लिए हो। अब 24 घंटे के अंदर लगभग 4 घंटे सत्संग होता है, तो 4 घंटे तो परमात्मा के लिए दिया करो आप। इस दौरान भी देख रहा है दास कोई इधर घूम रहा है, कोई इधर जा रहा है, ठीक है, कोई किसी कारण से कोई रोगी है, बार बार बहुमूत्र आता है, वो कोई बात नहीं, जा सकता है, या कोई अन्य कारण से भी, लेकिन सत्संग सुनना मूल उद्देश्य रखो यहाँ पर। ये परमात्मा की वचन दास एज ए स्पीकर बोल रहा है, एज ए टेप रिकॉर्डर बोल रहा है, आदेश परमात्मा का चल रहा होता है।
और जो आत्मा अपने परमात्मा के आदेश को ध्यान से नहीं सुनता है उसको अपराधी बताया है। सत्संग के मां बैठकर कोई बात चलावे और उस अपराधी आत्मा को तीन लोक नहीं ठोर। तो इसलिए सत्संग को बहुत महत्व देना चाहिए आपने, और ध्यान से एकाग्रचित्त से एक एक बात सुननी चाहिए। सौभाग्य आपका और परमात्मा ने आप पर न्यारी कृपा कर रखी कि आपको ऐसे घोर कलयुग में किसी भी प्राणी को एक पल की चैन नहीं, एक पल की फुर्सत नहीं, समय नहीं उसके पास। सारा दिन तो एक रोटी के लिए धक्के खाता भटकता है, सपने भी उसी के आते हैं, कल उसका देना है, उसका लेना है, ये करना है, वो करना है। और ऐसे और करना भगवान ने, होना वही जो उसकी किस्मत में। तो ये उसको याद भी हो तो भी वो उस पर रुक नहीं सकता, क्योंकि उसको सहारा भगवान का साथ चाहिए। तो इसलिए पुण्यात्माओं, आप आम आत्मा नहीं हो, आप हो उस परमात्मा के वो हीरे मोती लाल। आप आम आत्मा नहीं हो, आप परमात्मा के वो विशेष हीरे और मोती लाल हो जिनके लिए वो भटक रहा है। गोता मारूं स्वर्ग में जा बैठूं पाताल, गरीब दास ढूंढता फिरूं हीरे मोती लाल। सौ छल छिद्र में करूं अपने जन के काज, अरड़क से पूजो मार दूं मैं नरसिंह धर के साज। तो परमात्मा कहते हैं अपनी प्यारी आत्माओं के लिए ना जाने मैं क्या के कारण बनाता हूं, उनको सतभक्ति पर लगाने के लिए, सच्चा ज्ञान समझाने के लिए, और उस परमात्मा के प्रयत्न को आप सफल करो, अपना कल्याण करवाओ। मात पिता मिल जावेंगे लख चौरासी माही, सतगुरु सेवा और ये भक्ति भाई फेर मिलन की नाही। जिस भी शरीर में आप जाओगे, पशु के शरीर में को प्राप्त करोगे, वहां भी आपको फादर मदर मिल जाएंगे। आप गधे की योनि पाओगे, उसमें भी माता पिता मिल जाएंगे। और मनुष्य योनि भी प्राप्त करोगे, मनुष्य जीवन भी प्राप्त करोगे कभी, तो मनुष्य माता पिता फिर भी मिल जाएंगे। लेकिन सतगुरु सेवा और बंदगी भाई फेर मिलन की ना, सतगुरु मिले नहीं, और सतगुरु मिले तो या सेवा मिले, नकली सतगुरुओं के यहाँ अगर सेवा भी करते हो वो यूजलेस है। तो आज परमात्मा ने आप पर वह नारी कृपा कर रखी है कि आपको सतगुरु मिले, मानुष जीवन मिला। इसलिए परमात्मा के इस ज्ञान को आधार बनाकर अपना जीवन सफर तय करो। अपने आत्मा परमात्मा प्रत्येक युग में आते हैं और अपनी महिमा आप ही बताते हैं। परमात्मा की महिमा दूसरा कौन बता सकता है? हमारी बुद्धि पर पत्थर पड़ गए थे, हम सोचा करते ये संत परमात्मा की महिमा बतावेगा, ये बतावेगा। अरे भगवान की महिमा भगवान ही बता सकता है, अपने द्वारा रची हुई सृष्टि को स्वयं ही बता सकता है। एक ऋषि के बता सके भगवान के द्वारा रची सृष्टि को। अब एक पुत्र अपने पिता की उत्पत्ति कैसे बता सकता है? दादाजी बता सकता है। तो ऋषि तो इस काल के पुत्र, ब्रह्म के सरपुरुष के, और सबका दादा कबीर परमात्मा सत्यपुरुष। तो उस दादाजी ने आकर हमें बताया है जो सबका दादा है, सबका बाबा है। गुरु नानक जी ने तो यहां तक कहा है, अगर कोई बाबा कहने का अधिकारी है तो कबीर है। ये समुद्र की साखियों में प्रमाण है। आलम बड़ा कबीर। तो पुण्यात्मा सौभाग्य आपका, आपको ये ज्ञान सुनने को मिल रहा है। अभी तक तो आप अज्ञान से ठोक रखे थे। अब बताओ हम क्या साधना करते थे हिंदू धर्म के अंदर जन्म लेके। इन काल के ऋषि महर्षियों, आचार्यों और शंकराचार्यों द्वारा दिए गए ज्ञान के आधार से हम कौन सी पूजाएं किया करते थे, आप सभी को मालूम है। ये दास भी वो भुगत भोगी है। कुछ तो देखम देखा, कुछ परंपरागत साधनाएं और कुछ किसी सिर फिरे संत ऋषि के ज्ञान विचार सुनकर पुस्तक पढ़कर या किसी भाई साथी बहन सहेली से सुनकर हम वही क्रियाएं करने लग जाते थे। कोई गोवर्धन की फेरी के लिए कहता, हम वहां भी चले जाते। कोई अमरनाथ के दर्शन के लिए प्रेरित करता, हम तैयार हो जाते, क्योंकि हमें भगवान की आवश्यकता थी। और कोई पंच केदार के लिए प्रेरित करता, उन पांचों केदारों के भी दर्शन के लिए जाते। कोई पशुपति नाथ के लिए कहता, हम नेपाल भी जाते।
कोई सोमवार का व्रत बताता तो हम वो भी करते, कोई मंगलवार के लिए प्रेरित करता हम मंगलवार का व्रत भी प्रारंभ कर देते। पुण्यात्माओं, हमें अध्यात्म ज्ञान नहीं था, ये लोक वेद था। तो परमेश्वर ने स्वयं आकर के एक संत भक्त, और परमेश्वर तो वो थे ही, और एक सतगुरु, इन सब की भूमिका की। जब आदरणीय स्वामी रामानंद जी परमात्मा को देखा सतलोक के अंदर और फिर वापस देखा वहीं आपके अपने सामने बैठे उस बालक रूप में, तब कहा था दोहू ठौर है एक तू भया एक से दो, और गरीब दास हम कारणे तुम आए हो मगदो। तुम साहेब तुम संत हो और तुम सतगुर तुम हंस, गरीब दास तेरे रूप बिना और न दूजा अंश। बोलत रामानंद जी सुनो कबीर करतार, गरीब दास सब रूप के तुम ही सृजनहार। मैं भक्त मुक्त भया और भरम कर्म कियो नास, गरीब दास निज ब्रह्म तुम मुझे हो गया दृढ़ विश्वास। तो परमात्मा के विषय में कहा स्वामी जी ने, स्वामी रामानंद जी ने, कि तुम साहेब, साहेब माने परमात्मा, जैसे आपको डेफिनेशन ऑफ गॉड सुनाई थी प्रथम दिन, तुम साहेब, साहेब माने परमात्मा, सर्वश्रेष्ठ प्रभु। वैसे तो साहेब हम सभी के साथ लगाते हैं, जैसे तहसीलदार साहब, एसडीएम साहब, डिप्टी कमिश्नर साहब, कमिश्नर साहब, मंत्री साहब और प्रधानमंत्री साहब और मुख्यमंत्री साहब, ये सारे साहब हैं। लेकिन इन फैक्ट जब साहब पूछेंगे कि सुप्रीम कौन है, तो प्रधानमंत्री और उसके बाद माननीय राष्ट्रपति, ये हमारे साहब हैं, वो हैं असली साहब। तो इसी प्रकार ये अन्य देव जो हैं, श्री ब्रह्मा, श्री विष्णु, श्री शिव जी, ये एक विभाग के मंत्री, एक ब्रह्मांड के अंदर ओनली। जैसे कोई राज्य का मंत्री हो और उसको हम प्रधानमंत्री की संज्ञा देते हैं, उसकी उपमा देते हैं, तो हमारी वो अज्ञानता का प्रतीक है, वो सच्चाई नहीं। तो यहाँ क्या बताते हैं, तुम साहेब तुम संत हो, तुम सतगुरु तुम हंस। सतगुरु भी आप ही हो, यथार्थ ज्ञान देने वाले। और तुम हंस, है एक भगत का रोल, यानी एक भक्त ने कैसे रहना चाहिए, कैसी उसकी दिनचर्या हो, कैसा व्यवहार हो, कैसे उसका आचरण हो, कैसी बोली हो, और कैसे वो रह रहा हो, कैसे निर्वाह करता हो, उसके लिए परमात्मा कहते हैं, राज्य क्रमता राम की रजा धरे जो शीस, दास गरीब दरस परस तिन बैठे जगदीश। कि जो परमात्मा ने आपके प्रारब्ध में लिख दिया उसके आधार से आप जीना सीखो।
प्रारब्ध का मतलब है कि जैसे आप जी को कोई अच्छे घर में, अच्छा घर हम मानते हैं जिसका घना धन हो, कोई अच्छी पोस्ट हो उसकी, ठीक है, आपके संस्कारवश आपका कहीं ऐसा जन्म है, तो ये ना भूलना चाहिए कि आप चाहे कितने धनी व्यक्ति या कितने ही मंत्री प्रधानमंत्री के घर जन्म आपका, आपको उतना ही स्थान चाहिएगा सोने और घूमने फिरने और क्रिया करने के लिए जितना एक निर्धन जहां गुजारा कर रहा है। एक मकान में 20 कक्ष हों ऊपर नीचे, तो उस व्यक्ति ने एक ही कक्ष में, एक रूम में, एक तख्त पर, पलंग पर, उतने स्थान पर टाइम पास करना है। तो परमात्मा ने हर तरह से हमें समझाने की चेष्टा की है। और परमात्मा पाने के लिए किसी को ये भ्रम हो कि धनी लोग जो घना दान धर्म करते हैं और उच्च जाति के हैं, पहले ये भ्रमना, ये भ्रांति बहुत ज़्यादा थी कि ब्राह्मण लोग ही मोक्ष प्राप्ति करते हैं, यही ऋषि महर्षि बनते हैं, इनके वंशज ही ऋषि महर्षि बनते हैं। तो परमात्मा ने ये सारी फड़क निकाल ली थी, ये सारी भ्रांतियां निवारण करने के लिए एक गरीब जुलाहे की भूमिका की थी कि परमात्मा के भक्त को घड़ी आवश्यकता नहीं होती, और जब आवश्यकता होती है तो परमात्मा से कुछ छुपा नहीं, उसको सब पता होता है। जैसे हम कथाएं सुना करते थे, अब तो आपको ज्ञान हो गया है कि परमात्मा जो परमेश्वर है वही सब कुछ करता है। कबीर साहेब ही सब दुख दूर करता है। लेकिन हम जिस भी इष्ट की स्तुति जहाँ बोल रही होती है, हम सभी उसकी पूजा करते हैं और मानते रहते हैं कि ये हमें सुख दे रहा है और सब कुछ कर रहा होता है कबीर भगवान, क्योंकि वो ही गीता अध्याय नंबर 15 के श्लोक नंबर 16 और 17 में तीन पुरुष हैं, क्षर पुरुष और अक्षर पुरुष। इनके विषय में बताया कि ये खुद भी नाशवान है, इनके अंतर्गत जितने प्राणी वो भी नाशवान है। उत्तम पुरुष है तू अन्य, 17वें श्लोक में कहा। और ये लोक तरम अवश्य विवर्ती अवैश्वर है, वही सबका धारण पोषण करने वाला है, वो परम अक्षर ब्रह्म, इन दोनों से न्यारा। सरपुरुष तो ये ब्रह्म है जो गीता का ज्ञान देता श्री कृष्ण में प्रवेश करके। ये सरपुरुष जो है इसको सरब्रह्म भी कहते हैं, ज्योति निरंजन काल भी कहते हैं। ये केवल 21 ब्रह्मांड का स्वामी है। और अक्षर पुरुष सात संग ब्रह्मांड का स्वामी है। और परम अक्षर ब्रह्म गीता अध्याय नंबर 8 के श्लोक नंबर 1 के उत्तर में अर्जुन को गीता ज्ञानदाता कहता है कि वो परम अक्षर ब्रह्म है, वो तत्ब्रह्म जो गीता ज्ञानदाता से अन्य और सुप्रीम गॉड है, कंप्लीट गॉड है। तो गीता अध्याय नंबर 15 के श्लोक नंबर 17 में कहा कि उत्तम पुरुष है तू अन्य परमात्मा इति उदाहरत है।
और यह लोक त्रयम आविष्य विभर्ति अवैश्वर है, वो तीनों लोकों में प्रवेश करके सबका धारण पोषण करता है, इंक्लूडिंग ब्रह्मा विष्णु महेश की भी वही आपत्ति निवारण करता है। जैसा कि आपको कल बताया था कि समुद्र पर जो पुल नहीं बन रहा था वो परमात्मा आए थे, क्योंकि वो भी उनके बच्चे हैं। चींटी से लेकर हाथी तक, रंग से लेकर राजा तक, देव से लेकर महादेव तक, निरंजन और दुर्गा तक उसी के बच्चे हैं। अपने बच्चों को वही संभालता है। अब जो दास आज प्रसंग सुना रहा है आपको, अब हम भगवान से मांगते हैं धन, और परमात्मा बने थे कति निर्धन, जुल्हा कपड़ा बनकर अपना टाइम पास करते थे। वो हमें परमात्मा पर विश्वास करना सिखाने के लिए ये भूमिका कर रहे थे। यदि आप मुझ पर ऐसा विश्वास करोगे, मेरे वचनों पर, तो मैं तुम्हारा हर समय साथ दूंगा। जो जन मेरी शरण है ताका हूं मैं दास, और गेल गेल लाग्या फिरूं जब तक धरती आकाश। कहते पीछे पीछे फिरता, जो बच्छा गऊ की नजर में यूं साईं को संत, वो भक्तों के पीछे फिरे भगत वत्सल भगवंत। अब दास ने आपको बताया कि जब आप परमात्मा पर निर्भर हो जाओगे उस समय परमात्मा कहते हैं यदि आपको किसी वस्तु की आवश्यकता होगी तो मैं आपसे दूर नहीं, क्योंकि मुझे सारा पता है आपको किस समय किस वस्तु की आवश्यकता पड़ेगी। पहले आपको इसी पर परमात्मा कहते हैं कि जिनको विश्वास नहीं है परमात्मा पे और राम राम भी करते हैं, भक्ति भी कर रहे हैं, कहते हैं क्या हुआ नाम जपण ते जब मन में नहीं विश्वास, परमात्मा का विश्वास नहीं तो what is use, उस भक्ति का यूज नहीं है। अब हम जैसे पुरानी कुछ अपनी कथाएं थी उनमें से साथ लेते हैं, वो, वो भी भ्रमित ज्ञान था, उसको सुचारू करते हैं। अब जैसे एक नरसी नाम के सेठ थे, मेहता थे, और वो बड़े धनवान थे। छप्पन करोड़ की संपत्ति थी उनके पास, छप्पन करोड़ की संपत्ति, आज से लगभग पाँच सौ छह सौ वर्ष पहले।
और कंजूस इतना था कि चवन्नी खर्च नहीं करे, दान भी करना भूल गया। और ये माया जब बढ़ जाती है ये इंसान को दबा लेती है। परमात्मा कहते हैं इस माया को अपने ऊपर ना रखो, इसके ऊपर रहो। मोटरसाइकिल को सिर पे नहीं उठाना चाहिए, उसके ऊपर बैठकर चलना चाहिए। वो मोटरसाइकिल को सिर पर रखे हुए था, तो वह उसकी मूर्खता थी। परमात्मा ने उस दलदल से उस प्यारी आत्मा को निकालना था। और नरसिंह जी श्री कृष्ण जी के परम भक्त थे और दान करना बिल्कुल छोड़ दिया था। छप्पन करोड़ उसकी संपत्ति थी और साथ में उसकी हुंडी चलती थी। हुंडी माने जैसे आजकल बैंक हैं और बैंकों में ड्राफ्ट बनाए जाते हैं। यहाँ बैंक में पैसा जमा करा दो, जिसके नाम ड्राफ्ट हो वही ड्राफ्ट को कैश करेगा। उसको चाहे रास्ते में कोई छीन भी ले, उसके साइन के बिना वो कैश नहीं करेगा, वो होगा ही नहीं कैश। तो इसलिए वो पैसे साथ ना ले जा करके ड्राफ्ट ले जाते, कागज सा होता है, चेक सा, और अगले बैंक में उसको जमा कर दिया जाता है, फिर वो वेरीफाई करके उसको कैश करते हैं। ऐसे हुंडी होती थी राजा की तरफ से, सरकार की तरफ से। ऐसे धनवान व्यक्तियों को कुछ सीमा बनाई थी कि एक हजार, दो हजार, दस हजार तक की आप हुंडी एक वर्ष में बना सकते हो, ड्राफ्ट बना सकते हो। वो क्या करते थे, पैसे रख लेते थे और अगले जिस शहर में उसने जाना था किसी यात्री ने या सेठ ने, उस शहर में भी ऐसे हुंडी अलाउड होती थी किसी को बनाना, तो उसी के नाम ही बनाई जा सकती थी। और उन दोनों के आपस में प्रमाण पत्र होते थे, उनके सारे कागजात उनके एक दूसरे के पास होते थे कि सचमुच ये रिकॉग्नाइज्ड हुंडी बनाने वाला है। तो ऐसे उनमें से भी एक था वो धनियों में से, उसकी धर्मपत्नी कुछ धार्मिक ज्यादा थी। उसने कहा कि सभी व्यक्ति नगर गांव के गंगा स्नान करने जा रहे हैं गंगा घाट पे, मुझे भी चलना है, मैंने भी जाना है, कुछ पैसे दे दो। वो कहने लगा पैसे का क्या करेगी, चल मैं भी साथ चलता हूँ। उसने सोचा यह घना खर्च करेगी, मैं थोड़े में काम चला दूंगा। पैदल ले गया वहां से लेकर गंगा घाट तक। और जब स्नान करने लगे वहां ब्राह्मण विपर आ जाते हैं और कहते हैं भाई महात्मा के स्नान करने वाले पहले कुछ दान दे तब तुम्हारा स्नान लगेगा। अब ऐसे उसके पास भी आगे परमात्मा खुद एक विपर रूप बना के और कहा सेठ जी दान करो, कुछ दान करो तब आपका स्नान लगेगा, वैसे स्नान से क्या फायदा।
तो वो कहने लगा जी दान हम ना लाए, खर्चे खर्चे जोगे पैसे लाए हैं, दान हम फिर करेंगे, पैसा भूल आए हम। उसकी पत्नी कहने लगी दे दे कुछ थोड़ा बहुत ब्राह्मण को, ऐसा क्यों जुल्म कर रहा है तू। कहने लगा चुप रह तू, घड़ी ना बोल रहा है, चुप। नहाने लग गया। पंडित जी ने फिर कहा कि भाई निरा पानी में गोते मारने तो बात ना बना, कुछ धन का दान कर सेठ जी। उन्होंने सोचा ये ज्यादा बेइज्जती करे है, कहने लगा एक टका दूंगा, एक टका। उन्होंने बोला जी एक, चलो दे दे जो तेरी इच्छा है। कहने लगा यहाँ ना दूं, मैं थोड़े लाया हूँ पैसे, घर आ जाना, नरसी मेरा नाम है और वैसे ऐसे मेरा फलाना गांव है जमुनागढ़ जैसा, और वहां आ जाना, सब जानते हैं मुझे। बोला जी ठीक है चल, प्रोमिस पक्का है? पक्का पक्का। बोला ठीक है। अब वो स्नान नहा धो के आ गए घर पे। अब उन्होंने तो जाकर गठड़ी रखी थी घर में, यात्रा से पीछे से परमात्मा पहुंच गए विप्ररूप उन्हों के न्यू, दरवाजा खटखटाया, नौकर आया, हाँ जी बोलो ब्राह्मण, बोलो महात्मा जी क्या बात है? कि भाई सेठ जी से कहिए, सेठ जी से कहना मेरा एक दान स्वीकार करके आया था वो, और कहना वो ब्राह्मण अपना दान दक्षिणा लेने आया है, कृपा दे में फिर जाना है। नौकर ने जाके कहा जी कोई ब्राह्मण आया है, आपने गंगा जी पर उन, उनको कुछ दान करने का प्रोमिस किया था, वो अपना दान मांग रहा है। अब सेठ जी ने सोचा ये तो भाई चिपक गया, यहां भी आप आमरा कमबख्त। उसने क्या विचार ला कि आज यो यहां एक टका मांगना आ गया, कल नहीं यो दो टके मांगेगा, फिर यो सौ, सौ रुपए की ऐसे ही पीछे पड़ लेगा, इसने तो रास्ता मिल गया ये। तो सेठ जी ने कहा कि कह दे उसको ब्राह्मण को कि विश्राम कर, दो दिन, दो दिन बाद आना, अभी सेठ जी थके हारे आए हैं, विश्राम करेंगे। नौकर ने ऐसा ही कह दिया। तो ब्राह्मण ने कहा, ब्राह्मण रूप में परमात्मा ने कहा ठीक है भाई, परसों ले जाऊंगा मैं और यहीं विश्राम करता हूं, इसके बाग में लेट जाता हूं। सेठ के, सेठ का बाग था, उसमें खावा फल फ्रूट और बिछा के चद्दर लेट गए भगवान। अब सेठ जी को बताया गया, सेठ जी ने पूछा गया वो? अगर नहीं जी वो तो सामने लेट गया, बाग में लेटा हुआ है। अब जब तीसरा दिन हुआ, फिर जाके दरवाजा खटखटाया कि भाई कहना सेठ जी को मेरा दान दक्षिणा दे, फिर मैंने और भी बहुत काम है।
अब सेठ जी ने कहा यूं कह दो कि सेठ तो मर गया, मृत्यु को प्राप्त हो गया। अब उसने जाके नौकर ने कह दिया जी हमारे सेठ जी की मृत्यु होगी, ब्राह्मण हम बहुत दुखी हैं, आप जाओ। तो ब्राह्मण वेशधारी परमात्मा कहते हैं भाई यूं कैसे जाऊं, मेरा यजमान मर गया, अब तो अंतिम संस्कार करवा के जाऊंगा मैं। अब उन्होंने कहा जी वो तो ऐसे ऐसे कह रहा सेठ जी ने बोला अच्छा जंद पीछे पड़ा तो ऐसे करो मेरी लकड़ियां ढोना शुरू कर दो, लकड़ियां, उसको महसूस होगा कि सचमुच मर गया। और दस बीस जो नौकर थे पांच सात लग गए लकड़ियां उठा के चलने। अब नगर का सेठ मर जा, सारा गांव इकट्ठा हो जाया कर नगर। <laughs> इतनी भी ना सोचे मूर्खा ने। वो तीन चार जने लकड़ ढोए, फिर कहने लगे जी कहाँ क्या करें, क्या हो गया, कि वो तो यहीं खड़ा है, भी कोई बात ना, अंतिम संस्कार हो लेगा तभी जाऊंगा। कहा मेरी अर्थी उठाओ, मेरे लिए उठा लो, मुझे रख कर, मर, जैसे मुर्दे को ले चलते। वो लेकर चल पड़े। भगवान ने भी उठा लिया किक्कर की लकड़ी इतनी मोटी और कंधे पर रख ली। <laughs> चल भाई अपने सेठ को लकड़ी तो दे के ही जाऊंगा। अब चिता पे रख लिया, आग लगाने की को कहा था कि मत लाइयो, उन्हें ये तो कह दिया था अग्नि मत लगा देना, कदे गलती कर दो। तो परमात्मा बोले भाई सेठ जी तू जीता मैं आ रहा, रकम वक्त मरे तो मत, आत्महत्या तो ना करे, टके के पीछे चल मैंने माफ कर दिया तेरा टका, मैं जा रहा हूँ। बोला सचमुच? कहा सचमुच। तब उठा सेठ जी उस चिता पर सारी लकड़ी उठवा ली, कहते सारी उठाओ वापस, इतना भी मत छोड़ना यहाँ पर। और पुण्यात्मा ये स्वाभाविक है, जब माया जिसके पास घनी हो जाती है या ऊपर बैठ जाती है और इतना कंजूस हो जाता है वो व्यक्ति, उसको कुछ भी आभास नहीं रहता, ऐसा नशा बन जाता है। अब सेठ जी ने सोचा बन गई बात, कटी टंटा गया और निकम्मा। अगले दिन गया सैर सपाटे को घूमने को दूर तक, क्योंकि दिन का कमरा घर में बंद था, जंगल में घूमने गया सुबह सुबह। परमात्मा और परमात्मा उससे पहले आ गया वापस, उसके आने से वापस आने से पहले स्वयं आ गए नरसिंह रूप बना के एज it is. और नौकरों से कहा कि वो व्यक्ति जो तीन दिन से मुझे परेशान कर रहा था ब्राह्मण, आज वो मेरा रूप बना का होगा और उसको धमका देना और बकवाद करे तो डंडे लगा देना, घना नहीं एक दो सोटा लगा देना और कह देना तू बहुरूपिया है, हमारे सेठ को ठगना चाहता है, हम सब जानते हैं तुझे। तो ज्यों ही वो परमात्मा तो बैठ गए नरसी बन के गद्दी पे, नरसी आया सैर सपाटे करता, नौकर खड़े थे तैयार, उन्हें पता था ये तो सचमुच आ गया। उन्हें कहा रहा वो बेरुपया वही खड़ा हो जा, अंदर मत आ जाइए। और वो उनका नाम ले ले कहता है अरे करोड़ी मिले हैं, तो स्वामी को धमकाता है कि हमने सब पता, तू जैसा स्वामी है वही खड़ा हो जाना, तेरे डंडे मार देंगे, आज आदेश हो गया है, तूने बहुत दुखी कर लिया हमारा सेठ, हमारा सेठ तो अंदर बैठा है। अब उसके पैरों तले की धरती खिसक गई, सेठ जी का आज तक कर दिया काम इसने, अब ये एक नहीं सुने मेरी। अब उसने क्या किया, किसी वकील एडवोकेट का सहारा लिया और कोर्ट में केस कर दिया कि एक नकली नरसी बनकर मेरी संपत्ति हड़पना चाहता है। तत्कालीन उनको सम्मन हुए और नरसी बुला लिया, परमात्मा को वहीं तुरंत बुला लिया गया, सारी बही बोही कब्जे में कर ली गई। अब सामने गवाही हुई, जब जज ने पूछा कि भाई जो ओरिजिनल बतावा था अपने आप को, जो ओरिजिनल था, उससे पूछा कि इस बही में कोई ऐसा प्रमाण बोल वो हमें बता जो हम इसमें वेरीफाई करें कि तो सचमुच नरसी है, मालिक है। उसने बता दिया, दो चार बातें याद थी, ऐसे ऐसे लड़की का विवाह किया था, उसमें इतना दान किया था, ऐसे लिखा है इसमें, एक समय ऐसा हुआ था, दो चार बातें याद थी, घनी नहीं थी। फिर वो दूसरे परमात्मा से पूछा कि भी बोलो आप, परमात्मा ने सारी बही सुना दी ए से लेकर जेड तक।
आइए अब हम उन श्रद्धालुओं के अनुभव जानते हैं जो Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj जी से दीक्षा प्राप्त कर चुके हैं तथा उनके द्वारा बताए गए भक्ति मार्ग पर चल रहे हैं।
नमस्कार सर।
सत साहिब।
सर क्या नाम है आपका?
विजयदास है जी।
सर कहाँ से हैं आप?
गांव ताजपुर, जिला महेंद्रगढ़, हरियाणा से। हाँ जी।
सर संत रामपाल जी महाराज से कब जुड़े आप?
संत रामपाल जी महाराज से मैं सन 2012 में जुड़ा था।
सर संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने से पहले आप क्या भक्ति साधनाएं करते थे?
मैं कोई भक्ति साधन नहीं करता था जी। मैं इन भक्तों संतों का इनका हमेशा मजाक उड़ाता रहता था। हाँ जी, और इनको पाखंडवाद को मैं इनकी ढोल की डालकियाँ बगेल देता था। जो भी जहाँ सत्संग करते रहते ढोल की डालकियाँ बगेल देता था इनकी। पता नहीं क्या गुस्सा चढ़ता था क्या नहीं चढ़ता था।
तो फिर आप संत रामपाल जी महाराज की शरण में कैसे आए?
उसके बाद ऐसा हुआ जी, मैं बिल्कुल हमारे ऊपर भूत प्रेत का साया हो गया पूरे परिवार पे, और उसके बाद हमारी कमर टूट चुकी थी। हम हर तरह से परेशान हो चुके थे। हम यहाँ से परेशान होकर के नागौर डिस्ट्रिक्ट में चले गए, वहाँ कोई ज़मीन ले रखी थी, वहाँ चले गए। वहाँ जाने के बाद हमारे पास में नज़दीक में ही, हमारी साइड में ही छत्तीसगढ़ से आश्रम से वो थे हरि सिंह राठौड़ जी कबीरपंथी, वो काफ़ी बार हमें समझाते थे कि भाई तुम ऐसे करना ऐसे करना, भगवान होता है। अरे कोई भगवान नहीं होता मका, तो उसको मैं पागल समझते थे कि चलो कोई कोई बात नहीं। लेकिन हम उस के चक्कर में पड़े हुए थे, भूत प्रेतों के चक्कर में ऑल इंडिया हम डोल लिए थे, कहीं कोई आराम नहीं मिलता था। जो भी कमाते थे सब लगा देते थे। बीस साल तक हम इसी चक्कर में रहे, कोई साधु संत, कोई महत वगैरह, कोई सियाणा सेवड़ा, कोई नहीं छोड़ा हमने। जहाँ जिसने बता दिया वहीं पहुँच गए। जितने मांगे इक्कीस हज़ार मांगे थे इक्कीस हज़ार ही दे दिया कि हमें इलाज चाहिए थे, लेकिन कोई फ़र्क नहीं हुआ। आखिर में हमें सूजन देता था, मुझे अब वाणियाँ मिलती थी कभी कभी शाम शाम को सोते सोते, और शब्द वाणियाँ आती थी कि तुम्हारा इलाज किसी सियाणे सेवड़े से नहीं होगा और ना ही किसी मुसलमान से होगा, देवत का जहाँ स्थान होगा ना वहाँ तुम्हारा इलाज होगा। उसके बाद हम वहाँ पर काम ज़्यादा था, पूरी पूरी रात जागू रहना पड़ता था, लाइना पटकनी पड़ती थी, उस वजह से हम टीवी चलाते रहते थे। तो टीवी पे इनका आता रहता था संत महंतों का, मैं सुनता रहता था। ज़्यादातर जितनी भी आर्गूमेंट आती थी किसी भी व्यक्ति की किसी भी सिलसिले में, मैं आर्गूमेंट पे तर्क वितर्क पर ज़्यादा ध्यान देता था। तो इनके मैं वचन सुनता सुबह सुबह उठते ही संत रामपाल जी महाराज के, और शाम को भी सुनता था। शाम को एक दिन कुदरती मैं कहा यार इसके तो ये तो वचन तो बहुत बढ़िया कर रहा है, और ये तो ना इसका कंठ है ना माला ना बाबा जी ना, ये तो है ही नहीं किसी ब्यूत में ही, लेकिन आदमी बहुत सही सॉलिड बोल रहा है। तो वो बाद में इनका वो इंटरव्यू आता है, उस इंटरव्यू पे मैंने ध्यान दिया, काफ़ी लोगों के रोग ठीक हो रहे हैं। मैं बीड़ी से ज़्यादा परेशान था, मेरा परिवार परेशान था, सब रिश्तेदार छिक लिए थे कि ये बीड़ी पी रहा है, एक ना एक दिन मर जाएगा सड़के। मैं भी खुद ये चाह रहा था दिल से किसी तरह छूट जाए। मैं तीन मंडल देसाई के पी जाता था चौबीस घंटे के अंदर अंदर, जिसके अंदर लगभग पिछहत्तर बीड़ी बनती थी। मैं परेशान था बिल्कुल। मैंने भी उसे टीवी के आगे, मैं तू दुनिया के करता है तो मैं देख लूँगा तेरे को भी, आग भाई तू भी तेरे अंदर शक्ति है। तो मैंने टीवी के आगे कह दिया कि भाई ऐसा है तो तू मेरी ये बीड़ी छुटा दे, मैं मान लूंगा तेरे को। संत रामपाल जी महाराज को मैंने बोला टीवी पे ही, और मेरी बीड़ी छुटा दे तू, तर मैं मान लूंगा तेरे को, असली तू है। तो साहब दूसरे दिन ही मैंने बीड़ी पीनी स्टार्ट की, तो मेरे को बदबू आई, इतनी बदबू सहन नहीं हो उसकी। मैं मैं कहा भाई मैं पुड़ा पुड़ा लाता था, मंडल से तो लाता नहीं था, पुड़ा लाता था, आधा मंडल आधा पुड़ा पड़ा था। मैंने सोचा कि भाई ये सारा डुप्लीकेट है। मैं पड़ोसी के पास गया, पड़ोसी ने वहाँ बीड़ी पी उसकी, तो मैं कहा यार तू कितने है तेरे पास? मैं बोला भाई आधा पुड़ा, मैं एक पुड़ा है मेरे पास, तू आधा पुड़ा दे दे मेरे को। उससे वहाँ ले आया, वहाँ तो उसके कुएं के ऊपर तो अच्छी लगी मुझे, लेकिन मेरे कुएं के ऊपर आते ही पिया वही बदबू।
मैंने बाइक उठाई, सिटी गया। सिटी में जाते दुकानदार से फिर मांगी मेरी बीड़ी, मैं तने कल डुप्लीकेट दे दी। बोला नहीं नहीं यहाँ पी के देख लो। मैंने वहाँ पी के देखी, बीड़ी में स्वाद आया, लेकिन मैं पुड़ा लिया आया। कुएं पे आते ही फिर पी, वही बदबू मुंह में नहीं ली जाती कहीं को। यार ये तो गड़बड़ है मामला। फिर मेरे दिमाग में आया अरे ये तो उस संत की करामात है कोई ना कोई। मैंने तो वो बेड़ा कर करा सब बंडल बांध एक थैली में और पड़ोसी को दिया है, तेरे को आधा पुड़ा दिया था तने मेरे को, तू दो पुड़ा समझ, आज से हमें बीड़ी नहीं पीनी। उसका दिन है आज तक मतलब नामदान नहीं लिया था मैंने। मैंने टीवी पे अरदास लगाई थी कि मैं तेरे को तेरी शक्ति देखनी है मगा, क्यों बीड़ी कोई नहीं छुड़ा सकता मेरी। तो सब वो बीड़ियाँ छूट गई, मेरे को वह तलब हुई। हम दोनों मियाँ भी वहाँ से चले कि भैया किताब उताब तो कहाँ मिलेगी, लेकिन हम टीवी पर से नंबर लिखे और सतलोक आश्रम बरवाला के लिए चल दिए। हम ट्रेन से पहुँचे, उसी दिन पहुँचे, उसी दिन सत्संग चल रहा था वहाँ। वहाँ पर जाकर देखा तो एक वाणी मेरे खटकती थी हमेशा कि कबीरा तेरी झोपड़ी गलकटिया के पास, करेंगे जो भरेंगे, तू क्यों हो उदास। मगर इस वाणी का मुझे वो मिलना चाहिए जे रिजल्ट वहाँ से, क्यों ये कबीर की गाथा गा रहे हैं तो ये वहाँ मिलेगा। क्योंकि मेरे अड़ोस पड़ोस में ना एक खटीक रहता था, वो भी बकरे काटता था, साइड में मुसलमान था वो भी बकरे काटता था। मेरी एक झुपड़ी थी बस वहाँ पे बियाबान में, तो मैं यही करता था, यही वाणी रटता रहता था हमेशा। अब भाई मेरे को ताकत मिलती थी उस वाणी से, अब ये करने करने दे इनको, तू क्यों उदास हो रहा है, जो कबीर जी ने कह रखा है। वाह भाई, पर वो कबीर जी ने खुद कह रहा है, कोई ये कबीर जी को परमात्मा बता रहे हैं, तो इनकी इस वाणी का घर वहीं जाने के बाद गलेगा। मैं सतलोक आश्रम बरवाला पहुंच गया, वहां जाके देखी व्यवस्था, ओरिजिनल व्यवस्था। उसी टाइम ही कबीर जी की इसी वाणी का ही सत्संग चल रहा था। मुझे वहीं उत्तर मिल गया कि आप बनावे आप ही पहरावे, तो मुझको ये तो अपने आप ही करामात है इनकी, सब कुछ इन्हीं का ही रोल है। अब अपने को उत्तर मिल गया है, अपने सही है, सही स्थान पे पहुंच गए। उसके बाद हमने नामदान लिया संत रामपाल जी महाराज से बरवाड़ा आश्रम में, और हमने वहाँ भोजन प्रसाद लिया और आशीर्वाद लेकर के हम उसी टाइम वापस चल दिए।
सर, आपने बताया कि संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने से पहले ही आपका नशा छूट गया, तो क्या संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद भी आपको लाभ मिले?
हाँ जी, नामदान लेने के बाद तो बस ये समझो कि जो दुखों का पहाड़ था ना, वो सुख में बदलना तब्दील हो गया। जितना दुखों का पहाड़ ऊंचा खड़ा था, उससे ज़्यादा हमें आज उनकी कृपा से, गुरु रामपाल जी महाराज, संत रामपाल जी महाराज की कृपा से, उनके वचनों से, उनका ये जो हमें मंत्र वगैरह दे रखे हैं, इनको हमेशा नित्य नियम करने से और हमारे उस पहाड़ जो इतना दुखों का पहाड़ था ना ऊंचा, उससे दुगना हमें सुखों का पहाड़ खड़ा कर दिया हमारे सामने संत रामपाल जी महाराज ने। और हमारे काफ़ी बाधाएं थी, वो भूत प्रेत की बाधा भी सब हट गई, बीड़ियाँ भी छूट गई। और हम इ-, अब इतना ज्ञान हो गया हमें, अब आज हमें सौ रुपये भी अगर मिल जाते हैं ना महीने में, तो सौ रुपये में भी खर्चा चल जाएगा हमारा, नहीं तो कोई सीमा नहीं थी हमारे। लाख लाख रुपए की पैदा करते थे, लाख रुपए सियाने सेवड़ों को दे देते थे, बस ऐसा हाल, बुरा हाल था। तीनों स्टेजों से माइंडली मतलब आर्थिकली और फिजिकली तीनों तरह से हम बर्बाद हो चुके थे। लेकिन संत रामपाल जी महाराज के सानिध्य में आने के बाद में हमारी तीनों पोजीशन आज शिखर के ऊपर है, सब आनंद और ठाठ है। आर्थिक समस्याएं ना हमारे पास कोई मकान था, मकान यहाँ भी नहीं था और वहाँ भी नहीं था, दोनों जगह हम झुपड़ियों में थे। यहाँ भी टूटे फूटे पुराने मकान थे कोई, लेकिन बाद में संत रामपाल जी महाराज के आगे अरदास लगाई, आज दोनों जगह ही कोठियाँ खड़ी कर रखी है मालिक ने, और मालिक की दया से, संत गुरु रामपाल जी महाराज की दया से आज अच्छे जो मकानों के हमने कभी सपने में दर्शन नहीं किए थे, ऐसे मकान बना के दिए उन्होंने। और हमें कभी कोई पैसा नहीं जोड़ा कि हमें मकान बनाना है, लेकिन हम हमारे पास वो एक पैसा ही नहीं था। उसके बाद सब कंप्लीट हो गया काम और हमें मकान बना दिया, रहने के लायक मकान बना दिया, खूब आराम से ठाठ से रहते हैं। दूसरा, बच्चों का सेटलमेंट नहीं हो रहा था। एक बच्चे का तो जन्मपत्री वगैरह लिख रखी थी कि इसकी तीस साल से आगे उम्र नहीं है, और उसके फिर भूत प्रेत बाधा हो गई थी, तीन बार सेलेक्ट हो चुका उसमें एसआई के टेस्ट में, लेकिन उसका सिलेक्शन नहीं होता। भाई बड़ी भारी प्रॉब्लम हो गई। लेकिन हम इधर जाया करते थे, उस, उसके पास जाया करता था वो, इधर खैरतल के पास में है कोई सैयद, सैयद उसने जवाब दे दिया, हाथ खड़े कर दिए, इसकी ज़िंदगी नहीं है, इसको नौकरी तो कहाँ, ज़िंदगी नहीं है इसकी। वो बच्चा और डैमेज हो गया, दिमाग से डैमेज हो गया और चक्कर में पड़ गया कि भाई ज़िंदगी नहीं है तो अब क्या है। लेकिन हमने उसको लेके गए, वो नहीं माना कि ऐसे संत पंत ऐसे रहते हैं, वो तो जेल गए, ये हो गया वो हो गया, तुम ऐसे पड़ गए चक्कर में, चलो भाई कोई बात नहीं। लेकिन फिर आखिरी दिन था उसका, जो जन्म तिथि के अनुसार बना बता रखा था, उस दिन रात को खुद को उसको आए, वो अलग कमरे में रहता था, खुद आए संत रामपाल जी महाराज और उन्होंने उसको आकर जगाया कि बेटे मैंने तेरी जिंदगी बता दी है और तू तेरे को सर्विस भी दूंगा, पक्का भरोसा कर तू। वो तो उसी दिन रात को ही दो बजे आया उतर के और पता नहीं कहाँ रोहतक पहुंच गया।
सवेरे पहले हमने हमें बताया नहीं, हमने देखा जाके कमरे में वो तो है ही नहीं यहाँ। तो उस फोन फान लगाया तो बोला मैं तो रोहतक पहुंच गया और मैं तो नामदान लेने पहुंच गया। अरे तू नामदान कैसे लेने पहुंच गया, आपने यहीं मिल जाता ना। बोला नहीं मैं तो रोहतक पहुंच गया। हाँ जी, वो वहाँ पहुंच गया, वहाँ उसको नहीं मिला नामदान, पाछा आ गया, पाछा आ गया। फिर उसको पता चला, हमें पता था कि अपने नारनौल है नज़दीक के नज़दीक, तो तू नारनौल से ले ले भाई और तेरे मालिक सहायता करेंगे। जब इतनी तेरे को जागृति दे दी, तेरे को दर्शन दिए हैं, तेरे को कह, बोले मेरे को कह के गए हैं खुद, तब गया हूँ मैं तो। वहाँ भी यहाँ आए हम और नामदान केंद्र नारनौल में, यहाँ पर आकर उसने नामदान लिया संत रामपाल जी महाराज से, हाँ जी। और फिर उसके बाद में उसने अपनी स्टडी स्टार्ट की और आज वो जिंदा है और आज वो एसआई के पोस्ट पर सेलेक्टेड है और मधुबन में आज ड्यूटी पर है जी। नहीं तो सब नट गए थे कहीं इसका सर्विस का तो ख्वाब ही छोड़ दो, आप इसकी ज़िंदगी संभाल लो। लेकिन संत रामपाल जी महाराज की इतनी दया कृपा है कि आज हम, हमारा वो बच्चा एसआई की पोस्ट के ऊपर सेलेक्ट है और ऑन ट्रेनिंग है अभी मधुबन के अंदर। अच्छा, एक और प्रॉब्लम थी कोर्टली। कोर्टली प्रॉब्लम तो मेरे को करीब पंद्रह साल की एज थी मेरी, तब से चल चालू हो गई थी, कभी पीछा नहीं छूटता। और सन 2012 में जब भी मैंने नाम लिया तभी एक केस और हो गया जिसमें 80% जनता एक साइड में थी और मैं अकेला था, ज़मीन का विवाद था, लेकिन सच्चाई मेरे पास थी। वो झूठे जैसे ज़्यादा भेड़े हो गए तो उन्होंने अपनी पावर दिखाई। मैं, मैं गुरु जी अगर सच्चाई, आप तो सच्चाई उगलते हो और सच्चाई को ही साथ देते हो आप, तो स, ये सच्चा है। मैंने केस डाल दिया, केस डाल दिया जी, सारे कहने लगे हारेगा तू हारेगा। अरे मैं क्या हारूंगा, हारेगा तो संत रामपाल जी महाराज हारेगा, मेरा तो उस पर भरोसा है। वो इतना भरोसा करता है, हाँ मैं इतना भरोसा है। जब हमारे पास ऐसा ऐसा हो लिया तो हम तो भरोसा करेंगे। तो सब वो डेट, लास्ट डेट दे दी, लास्ट डेट दे दी, निर्णय की डेट दे दी, ग्यारह तारीख दे दी, ग्यारह तारीख दे दी। उसके बाद ही मैं छः तारीख की तारीख थी, नौ तारीख को ही बुला लिया वापस मेरे को वकील ने कि भाई ये आ जा, मजिस्ट्रेट बुला रहे हैं और नौ तू अपना फैसला करवा जा। हाँ भाई ग्यारह तारीख दे रखी है, नौ तारीख को आने का क्या मतलब हुआ, ये तुम्हारे घर, घर की कोर्ट बना ली क्या तुमने? बोला भाई मुझे नहीं पता, तू आ जा जब मैं आर्गुमेंट करूंगा और तू फैसला हो जाएगा। मैं ठीक भाई, मैं वहाँ से नागौर से फिर आया वापिस, वापिस आ करके आर्गूमेंट की, आर्गूमेंट करके ना बोले भाई ठीक है पाँच बजे आप अपने फैसले की प्रतिलिपि ले जाना। मैं घबराया हुआ था, लेकिन मैं वहीं से रिटर्न लग गया था। संत रामपाल जी महाराज के द्वारा दी हुई भक्ति को स्टार्ट कर दिया था मैंने नाम जब वहाँ से अजमेर से आगे से और सब यहाँ रट तक रटता आया। स्वयं में आते ही कोर्ट के अंदर गुरु रामपाल जी महाराज खुद आए और खुद ने फैसला लिखा मेरे देखते देखते, और खुद ने फैसला देखा और उन, उस जमीन की डिग्री कर गए।
आज कोई माई का लाल उस डिग्री को तोड़ने वाला नहीं। आज गांव, सारा गांव नीचे को देखता है। मैं जब भी निकलता हूँ, पहले मेरे को बोलने नहीं देते थे, देखने नहीं देते थे, लेकिन आज सारा गांव नीचे झुक, झुक रहा है। ये संत रामपाल जी महाराज की कृपा है और ये संत पूरे संत हैं। ये तो परम पिता परमात्मा समझो, संत ही संत क्या परम पिता परमात्मा समझो। अगर जो क-, इन्होंने एक बार देख लिया वो हो ही जाता है बस।
संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको बहुत सारे लाभ प्राप्त हुए और आपका उजड़ा परिवार भी बसा। तो जो श्रद्धालु आज आपको देख रहे हैं, आप उन्हें क्या संदेश देना चाहेंगे?
हाँ जी, संदेश तो मैं क्या दे सकता हूँ, लेकिन यही है कि मेरी सभी इन्हीं से प्रार्थना है। अब अगर आपको ज़िंदगी का वास्तविक लाभ लेना है और सच्ची ज़िंदगी जीनी है तो गुरु संत रामपाल जी महाराज के सानिध्य में आइए और अपना नाम मंत्र, नाम दीक्षा लेकर के और अपना भविष्य बनाइए।
सर, संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा कैसे प्राप्त की जा सकती है?
टीवी ऑन कीजिए, चैनल पर संत रामपाल जी महाराज का सत्संग आता है, उस पर नीचे पीली पट्टी चलती है, पीली पट्टी पर नंबर होते हैं। संत रामपाल जी महाराज ने दया की हुई है, हर स्टेट में, हर ब्लॉक में स्टेट कोऑर्डिनेटर आश्रम खोले हुए हैं और जहाँ से नाम दीक्षा ले सकते हैं।
धन्यवाद सर।
सत साहिब।
आप सुन रहे थे Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj के मंगल प्रवचन। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें।